फेसबुक पर लिखा नेक्स्ट विधायक विजयपुर, फिर क्यों नहीं लड़ा चुनाव? सुनिए ऐसे कई सवालों पर क्या बोले कृष्णा शर्मा। खबर करहाल से है, जहां युवा जनजागृति मंच के फाउंडर कृष्णा शर्मा ने कुछ समय पूर्व विजयपुर विधानसभा से चुनाव लड़ने का मन बना लिया था और इसका प्रचार प्रसार अपने सोशल अकाउंट से लेकर आम जन के बीच शुरू भी कर दिया था, मगर अंत में चुनावी मैदान में कहीं नजर नहीं आए। जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने इसके जवाब में व्यापारिक क्षेत्र में व्यस्तता होना बताया। वहीं क्षेत्र के कई अन्य मुद्दे, सड़कें, रोजगार और कराहल नगर पंचायत की अधूरी घोषणा पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। संवाददाता अमित श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
आ, हमारे साथ मौजूद हैं आज कूनो रिजॉर्ट में युवा जन जागृति मंच के फाउंडर कृष्णा शर्मा, जो कि एक ऐसा नाम है जो शायद ही कोई व्यक्ति है जो इन्हें ना जानता हो यहाँ पे। कृष्णा शर्मा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
विक्की जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत धन्यवाद। और आपको मैं देखता हूँ, आप fast samachar को भी मैं काफ़ी समय से देखता हूँ, काफ़ी अच्छा कवरेज कर रहे हो आप। और मुझे मोबाइल पर अगर देखना हो कि क्षेत्र में क्या चल रहा है तो मैं fast samachar निकाल लेता हूँ और मुझे काफ़ी जानकारी मिलती है। तो अच्छी पहल है आपकी और fast samachar को बधाई, पूरे fast samachar परिवार को बधाई, आपको बधाई। आपकी मेहनत को भी मैं सैल्यूट करता हूँ कि आप काफ़ी मेहनत करते हो, क्षेत्र की ज्वलंत मुद्दे को उठाते हो।
सवाल है जो जनता का भी है, हर व्यक्ति जानना चाहता है कि आज से दो तीन वर्ष पहले आपने अपनी फेसबुक पर एक हैशटैग लगाया था कि नेक्स्ट एमएलए विजयपुर, चुनाव भी हो गए, विजयपुर विधानसभा में विधायक भी बन गए, आपने वो लगाया और अब हटा भी दिया है। बस ये लगाने हटाने के बीच में आप राजनीति में कहीं नहीं देखे, ये क्या बात है?
<laughs> देखो, मैंने फेसबुक पे जो लगाया था वो आज भी है, हटा नहीं है, आज भी फेसबुक पे अवेलेबल है, आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। फ़र्क इतना पड़ गया है कि पहले जैसा वो पेज अब एक्टिव नहीं है। पहले एक एक्टिविटी उस पर बहुत ज़्यादा थी मेरी, अब एक्टिविटी कम हो गई है। समस्या क्या है, देखो मैं आप बताता हूँ आपको कि जिस दौरान वो पेज मैंने बनाया, जो फेसबुक पे आप, आपने जो पढ़ा था, वो उस समय की बात है जब यहाँ पे कोविड को लेके काफ़ी प्रकोप था, एक पेंडेमिक था, लोग परेशान थे। तो मेरे मन में आया चलो यार जन सेवा की जाए, लोगों तक मैंने अनाज भी पहुँचाया, आपने देखा होगा मेरी काफ़ी वीडियो भी वायरल हुई हैं, फेसबुक पे पोस्ट भी आपने देखे कि मैंने काफ़ी लोगों को सहायता जो मुझसे बनी स्वयं के लेवल पे, आप पूछ ले किसी से भी मैंने कुछ अनुदान लिया हो, जो मुझसे बना मैंने लोगों की सहायता की। मुझे एक विश्वास भी था कि अगर मैं जनसेवा के लिए उतरूंगा, अगर मैं लोगों के भलाई के लिए उतरूंगा तो मुझे जनता जनार्दन का आशीर्वाद मिलेगा। ये मेरे मन में एक पूर्ण निष्ठा थी।
बस समस्या ये हुई कि जैसे ही पेंडेमिक ख़त्म हुआ, कोविड ख़त्म हुआ, तो आपको पता है कि पूर्व में कोविड से पहले जो जो हमने ये राजनीति स्टार्ट करना चाहिए या लोगों की सेवा करना चाहा हमने, तो उसके पहले क्या था कि मेरी कोई ज़िम्मेदारी थी। जैसे ही कोविड ख़त्म हुआ तो मुझे अपनी ज़िम्मेदारी भी निभानी थी। उस ज़िम्मेदारी को देखते हुए मैं अपने बिज़नेस में दोबारा लौटा और बिज़नेस में इतना बिजी हो गया, इतना बिजी हो गया, आप भी जानते हो कि एक बिज़नेस को करने के लिए कितने एफर्ट्स लगते हैं और ये आप कहीं बाहर बिज़नेस कर रहे हो, बड़े लेवल पे कर रहे हो, बड़े स्केल पे कर रहे हो, तो आपका एफर्ट्स बहुत रहता है मेंटली, फिजिकली और मनी लेवल पे। तो वो एक बिजनेस था, इसके लिए मैं क्षेत्र में ध्यान नहीं दे पाया। बट अब आपने बोला है कि युवा जनजागृति मंच फिर से मैदान में है, फिर से समस्या उठाएगी, फिर से उसी दृढ़ता के साथ, उसी निडरता के साथ हम लोग मैदान में आएंगे और क्षेत्र की जो समस्या है, ज़िले की जो समस्या है, उस समस्या को हम सॉल्व करेंगे।
यानी कृष्णा जी, आप कहना चाहते हैं कि कोविड में आप फ्री थे, जनता की सेवा कर रहे थे, तो चुनाव लड़ने का ख्याल मन में आया, उसके बाद अपनी जिम्मेदारियों की वजह से वापस जाना पड़ा तो क्षेत्र में एक्टिव नहीं रह पाए। कृष्णा जी, आपके नाम पर एक कृष्णा ग्रुप चलता है, आखिरकार लोग भी जानना चाहते हैं हमारे अलावा कि कृष्णा ग्रुप में आखिरकार कौन-कौन से उपक्रम है, क्या है कृष्णा ग्रुप?
सबसे पहले धन्यवाद कि आपने जनता जो जानना चाह रही है उसको आपने जानना चाहा और जनता तक भेजना चाहा। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहूँगा कि, कि तो कृष्णा ग्रुप एक बहुत बड़ा ग्रुप है हमारा, जो करहाल से लेके पूना तक चल रहा है। आप लोगों की जनता के आशीर्वाद से, माँ बाप की कृपा से इसमें उपक्रम में हम लोग मीडिया में हैं। आपको पता है कृष्णा ग्रुप के मीडिया में भी हमारा योगदान है। कृष्णा ग्रुप एडुकेशन में भी है, कृष्णा ग्रुप रियल एस्टेट में भी है, कृष्णा ग्रुप एनजीओ में भी है। तो जितने भी काम हम कर रहे हैं उसमें ज़्यादातर जनता की भलाई के लिए जो कार्य हैं वो कर रहे हैं। तो कृष्णा ग्रुप का प्रारूप यही है कि इस प्रारूप से कहीं ना कहीं जनता का भला हो और एक सोच है, एक बड़ी सोच है कि ग्रुप बड़ा हो जाए, काफ़ी लोगों को रोज़गार दें। आप जितने भी उपक्रम देख रहे हैं इनसे कहीं ना कहीं लोगों को रोज़गार मिल रहा है। करहाल में भी मैं रोज़गार दे रहा हूँ, करहाल के बाहर भी रोज़गार जा रहा है, पूना में भी कंपनी से रोज़गार मिल रहा है। और ईश्वर की और मैं करहाल वालों की कृपा से एक बात और बताना चाहूँ कि इंदौर में भी एक मेरा प्रोजेक्ट अभी आने वाला है, तो मैं करहाल के काफ़ी करीब अब आने वाला हूँ और कुछ समय बाद हो सकता है कि करहाल में ही जनता की सेवा में लग जाऊँ मैं। ये सोच के हम लोग कृष्णा ग्रुप को बढ़ा रहे हैं और दिन रात मेहनत कर रहे हैं। आप देख ही रहे हो, सब देख ही रहे हैं कि आपको पता है इस दुनिया में बिना मेहनत के कुछ नहीं होता है।
कृष्णा जी, आज एक बहुत ही अच्छा दिन है कि आज चीतों के कुनबे में फिर बढ़ोतरी हुई है। आज पाँच शावकों का जन्म हुआ है, तो कहीं ना कहीं एक अच्छा संदेश है क्षेत्र के लिए कि जो चीते अभी कुछ समय पहले हम गंवा चुके थे किन्हीं कारणों से, अब चीतों के कुनबे में वृद्धि हो रही है और नए शावक जो भारत की धरती पर पैदा हो रहे हैं, ये कहीं ना कहीं बड़े बड़े ही स्ट्रांग होंगे, ऐसे सब लोग विशेषज्ञों का भी मानना है। क्या कहते हो चीतों को लेके सेंचुरी में क्या और कुछ विकास होने वाले हैं?
देखो, जो आज पांच शावक दिए हैं, पैदा हुए हैं, तो उनको हमारे क्षेत्र कराल क्षेत्र की धरती पर, कूना धरती पर उनका स्वागत है, नन्हे मुन्ने बालकों का। और मैं कराल क्षेत्र के, कूनो क्षेत्र के जिलावासियों को सभी को बधाई देता हूँ कि हमारे क्षेत्र में विकास हो रहा है। हमारे क्षेत्र में एक प्रजाति जो है, चीता प्रजाति जन्म ले रही है और वो बढ़ रही है यहाँ पे, उनकी संख्या दिनादिन बढ़ेगी, ये मैं ईश्वर से कामना करता हूँ। वो अच्छे स्वस्थ रहें, तंदुरुस्त रहें और बढ़ें, और हमारे क्षेत्र में उनकी वजह से एक डेवलपमेंट भी होगा। डेवलपमेंट में पर्यटक यहाँ पे आएंगे, शासकीय जो ध्यान है वो यहाँ पे बढ़ेगा। क्षेत्र हमारा पिछड़ा क्षेत्र के, आज मैं बताऊँ आपको, अच्छी बात निकाली आपने। मैं करहाल के ईस्ट कोने में चला जाता हूँ, माने जयपुर निकल जाता हूँ, तो मुझे लोग बोलते हैं आप कहाँ से हो, तो मैं बोलता हूँ करहाल। तो वो करहाल मतलब कहाँ, मैं बोलता हूँ कूनो, जहाँ पे आपको पता है प्रधानमंत्री मोदी गए थे। जब मैं मुंबई या पूना जाता हूँ तो लोग बोलते हैं आप कहाँ के रहने वाले हो, कहाँ से हो आप, तो मैं बोलता हूँ आपको पता है कूनो। कूनो कहाँ, जहाँ प्रधानमंत्री मोदी ने चीतों को लेके आए हैं। कभी मैं इंदौर जाता हूँ, कभी मैं दिल्ली जाता हूँ, कभी नोएडा जाता हूँ, तो मुझे आज बड़ा गर्व होता है कि मुझे इतनी बड़ी बड़ी महानगरों में, मेट्रो सिटी में, बेंगलोर जैसी सिटियों में बताने में गर्व महसूस होता है कि मैं करहाल से हूँ, मैं कूनो के पास से हूँ। कारण है हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी, जो स्वयं करहाल की धरती पे आए, करहाल की धरती को धन्य किया उन्होंने। तो मैं सभी को बधाई देना चाहता हूँ कि कूनो में विकास हो, चीतों से क्षेत्रवासियों को रोज़गार मिले, यहाँ क्षेत्र में खुशियाँ आएँ। और मेरा आखिरी प्रयास यही है, सबका भला हो, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कदाचित् दुख भारुआ।
अब एक और समस्याएं हम देखते हैं, कई बार आपने उठाई हैं क्षेत्र की जनता की समस्याएं, उन समस्याओं के निदान के लिए एक बहुत अच्छे कलेक्टर भी यहाँ आए हुए थे। कलेक्टर का नाम था संजय कुमार जी। अभी कुछ ही दिनों पहले उनका स्थानांतरण कर दिया गया। किस तरह देखते हो ऐसे कलेक्टर का अचानक स्थानांतरण हो जाना?
देखो, आपने बोला कि जैसे हमने समस्याएं उठाई क्षेत्र में, तो हमने उस समय समस्याएं उठाई थी, उसमें से 99.9% समस्याओं का समाधान हुआ। मैं बधाई देना चाहूँगा क्षेत्र की जनता को, जनप्रतिनिधियों को और हमारी टीम को भी, और जो पत्रकार हैं उनको भी बधाई कि हमारी समस्या समाधान हुई। एक दो कुछ समस्याएं हैं उनका निदान अभी पेंडिंग में है, बट वो समाधान हो जाएगा।
अब आती है बात की कलेक्टर साहब की बात करें तो संजय कुमार सर जो थे एक डायनामिक कलेक्टर थे। उनके जैसा डायनामिक कलेक्टर क्षेत्र में बहुत ही कम आते हैं और उनका एक स्टाइल था कि उन्हें लगा कि इसमें कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम है तो उनका निराकरण वो इमीडिएट करते थे। लोग उनके काम से प्रभावित क्यों थे? क्योंकि उनका वर्किंग स्टाइल, जो स्टाइल था कि इमीडिएट फ़ोन करके बुलाना, इमीडिएट पैसा रिटर्न करवाना, गरीब जो लोग हैं, गरीब गुरबा लोग हैं, उनकी समस्या को तुरंत सुनना, तो वो उनके अंदर एक अच्छी क्वालिटी मुझे लगी। और उनका जो ट्रांसफ़र हुआ है वो हो सकता है कई सौ मुँह सौ बातें होती हैं, बट आज हम देखेंगे कि उनके द्वारा जो कार्य किया गया काफ़ी अच्छा कार्य किया गया, काफ़ी भूमाफियाओं पे काफ़ी इम्पॉसिबल काम उन्होंने किए जो आपको ही पता है, तो उनका कार्य अच्छा रहा। और खुशी की बात है, क्षेत्र की जनता के लिए खुशी की बात है कि अब जो कलेक्टर आए हैं वो वो भी एक डायनामिक कलेक्टर हैं और एक यंग है। और यंग जब आदमी आता है क्षेत्र में तो एक अलग ऊर्जा से कार्य करता है और ये भी आप देखना काफ़ी अच्छा कार्य करेंगे और हमारे क्षेत्र का विकास में एक बहुत बड़े प्रहरी बन के उभरेंगे ये। तो मैं जिला कलेक्टर को बहुत बहुत स्वागत करता हूँ कि आप क्षेत्र श्योपुर ज़िले में आपका स्वागत है और आप श्योपुर के विकास में सहायता करें। हमसे जो बनेगा जितना हम भी करेंगे।
मंच है आपका युवा जनजागृति मंच के माध्यम से अब आपकी क्या रूपरेखा है, फ्यूचर प्लान क्या है, इस पर ज़रा प्रकाश डालिए।
देखो, जैसे पूर्व में हमारी बात हुई थी कि आप जनसेवा में पूरी तरह से एक्टिव क्यों नहीं हुए, तो मैंने बताया था कि कुछ एक जिम्मेदारियां थीं, अब वो जिम्मेदारियां पूरी हो गई हैं। अब आज मैं आपके कैमरे के माध्यम से कहना चाहता हूं कि युवा जनजागृति मंच क्षेत्र में आएगा, ज़िले में पहल करेगा और जितना संभव होगा लोगों की समस्या के समाधान के लिए एड़ी से लेकर चोटी तक का जोर लगा देगा।
आपने लोगों की समस्याओं की बात की, एक चीज़ और है, लोगों की मांग है कि नगर पंचायत का दर्जा करहाल को मिले। कई वर्षों से घोषणाएं भी अधूरी हैं और अभी एक नई घोषणा नए मुख्यमंत्री भी कर गए हैं सेसईपुरा आकर, क्यों नहीं हो पा रही है और ना होने की वजह से कितने लाभ लोगों को नहीं मिल पा रहा है?
देखिए, ये आपने एक अच्छी बात पूछी कि करहाल क्षेत्र में जो कि सबसे बड़ी पंचायत है, क्षेत्रीय श्योपुर ज़िले की सबसे बड़ी पंचायत है, वहाँ नगर पालिका नगर पंचायत क्यों नहीं बन रही है? तो देखो, ऐसा है कि बड़ी दुर्भाग्य की बात है, जितनी जनसंख्या, जितना पॉपुलेशन आज क्षेत्र की है, तो उस पॉपुलेशन के हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पे नगर पंचायत बननी चाहिए। हमें नगर पंचायत देखने को नहीं मिल रही है, सुख सुविधाएं वहाँ की हम ले नहीं पा रहे हैं, मूलभूत सुविधाओं से लोग वंचित हैं। तो कहीं ना कहीं जब मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री भी कह गए, अभी के जो नए मुख्य उन्होंने भी आश्वासन दिया है कि ये बन जाएगी, तो क्यों नहीं बन रही है? क्या कहीं कुछ लूप है? एक तो ये लूप हमको जानना है। आपके माध्यम से कहना चाहूँगा, अगर मुझे मौका मिला जिम्मेदार लोगों से भोपाल मिलने का, तो मैं सबसे पहला मुद्दा उठाऊंगा करहाल की नगर पंचायत को बनाने के लिए। और ये बनना चाहिए, लोगों का अधिकार है, ज़रूरत है, हक है ये। अगर ये नहीं बनेगी तो आप समझिए करहाल हमारा बहुत पीछे जा रहा है। आप बड़ौदा देख लो, बैराड़ देख लो, पोहरी देख लो, हम बहुत पीछे हैं। कारण क्योंकि हम पुरानी उसमें बंधे हुए हैं, विकास हम देख ही नहीं पा रहे हैं, मूलभूत सुविधा हम ले नहीं पा रहे हैं। तो मैं आपके माध्यम से भी कहूँगा कि जनता करहाल की बहुत सीधी है, बहुत सज्जन है, जनता सामने आए, अपनी समस्या लोगों के सामने रखे, और मैं तो रखूँगा, हम तो रखने वाले हैं।
जी, जो ये पुल देख रहे हो आप, ये नवनिर्मित पुल है। कूनो नदी पे जो एक छोटा पुल था, बारिश में उसकी वजह से काफ़ी परेशानियाँ आती थी, तो सरकार ने इस पर ध्यान दिया और एक ये ओवरब्रिज यहाँ बना दिया है। इससे अब बरसात में लोगों को परेशानी नहीं गई, आवागमन स्थिर नहीं होगा। क्या कहती हैं इस सारे विकास को लेके?
सबसे पहले क्षेत्रवासियों को बधाई देना चाहूँगा कि अपने क्षेत्र में एक अच्छा ब्रिज बना है, और ये जो आप देख रहे हो ब्रिज, ये त्याग तपस्या के बाद बना है। आज आप देख रहे हो गाड़ी सरपट भाग रही है। एक समय था कि यहाँ पे घंटों घंटों जाम लगता था, तो ये आज हमें दिख रहा है, ये क्षेत्र में कुछ लोगों ने मुद्दे उठाए, तो हमने जब हमारा अधिकार मांगा, हमें समस्या थी कि भाई यहाँ पे ब्रिज बनना चाहिए, पुल बनना चाहिए, तो वो ब्रिज बन के आज रेडी हो गया। तो कुछ गलती हमारी भी है, हमने पूर्व में बात की कि यार रोड को लेके डेवलपमेंट नहीं है, तो अभी उस रोड को लेके अगर हम जब तक आवाज़ नहीं उठाएंगे तब तक ये डेवलपमेंट रोड का भी नहीं हो पाएगा। तो ये ब्रिज चीख चीख के कह रहा है कि अपने हक की बात करो, अपने विकास की बात करो, और जो सुविधाएं आपको चाहिए उन्हें आप मांगो, और आप जब मांगोगे तो आपको सुविधाएं मिलेंगी। आप देख सकते हो कि आज इतना भव्य ब्रिज बन चुका है करहाल के क्षेत्र में, और एक विकास को दिखा रहा है, डेवलपमेंट को दिखा रहा है।
हैं?
जी।
यहाँ पे टोल भी लगा हुआ है, आप देख रहे हैं, लेकिन टोल लगा है लेकिन उतनी सुविधाएं नहीं है। क्या कहते हो इन सड़कों के बारे में?
अभी देखो अपन गाड़ी चला ही रहे हैं, सड़क का हाल देखो बड़ा, मतलब ये जो पैसा ले रहे हैं इससे काम क्या कर रहे हैं, ये ये अपना जेब भर रहे हैं या हमारे विकास कर रहे हैं? अभी यहाँ फास्टैग पे सबसे बड़ी समस्या क्या होती है, यहाँ फास्टैग लगा रखा है इन लोगों ने। ये जो पैसा ले रहे हैं ना तो यहाँ करंट की व्यवस्था है, और सबसे बड़ी क्या है, यहाँ कोई व्यक्ति अगर साइड में गाड़ी लगा के शौचालय के लिए जाना चाहे वो सुविधा भी उपलब्ध नहीं है। इमरजेंसी मान लो अगर कुछ एम्बुलेंस सुविधा है तो वो भी ये लोग देते नहीं हैं। तो जिस तरह से पैसा ये ले रहे हैं, आप अपन देख रहे हैं एक साइड रोड बना, एक साइड रोड नहीं बना रहे ये लोग, तो पैसा ये पूरा ले रहे हैं, बट इनका जो रोड को निर्माण कार्य है वो एकदम घटिया लेवल का है। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे सुविधा का जो पैसा ये ले रहे हैं वो नाम मात्र की सुविधा है और पैसा पूरा पूरा ले रहे हैं ये लोग। इस पे यहाँ के जो ग्रामीण हैं, जनप्रतिनिधि हैं या आप जैसे पत्रकार हैं, उनको उठाना चाहिए आवाज़ और बोलना चाहिए कि इस तरह की एक्टिविटी ये क्यों हो रही है यहाँ पे।
बाय रोड ही आपका आना जाना होता है पूना से, बॉम्बे से। क्या कहना चाहते हो shivpuri से करहाल तक की सड़क के विषय में?
मैं काफ़ी जगह बाय कार ही घूमता हूँ। आपने मेरा देखा भी होगा स्टेटस फ़ोटो वगैरह पे, फेसबुक देखे होंगे आपने मेरी। तो कार से जाने में एक अनुभव मुझे मिला कि आप मुंबई से करहाल आ जाओ, आप करहाल से दिल्ली चले जाओ, तो केवल श्योपुर से shivpuri का जो पट्टा है, यही सबसे आज के टाइम पे, आज 2024 में अगर कोई हाईवे अगर सबसे ख़राब स्थिति में है तो मेरी नज़र में श्योपुर से shivpuri वाला ही है। जबकि ऐसा नहीं है कि यहाँ अपन ये जो डेवलपमेंट यहाँ हो नहीं पा रहा है उसका टैक्स नहीं कट रहा है। आप देखें पीछे एक टोल टोल था, पर डेवलपमेंट क्या है? क्योंकि यहाँ पे लूट ज़्यादा है और विकास बहुत कम, और जिस तरह से ये लोग प्रस्तुत कर रहे हैं चीज़ों को, उस हिसाब से डेवलपमेंट नहीं है। आप देख सकते हो इस तरह की रोड है, कहाँ के विकास को दिखा रही हैं। तो ये काफ़ी एक चिंतनीय और ऐसा विषय है जिस पे आप लोग को सोचना चाहिए और जनप्रतिनिधि हैं और शासन प्रशासन सबको सोचना चाहिए कि ये ऐसा क्यों। अब देखो ये रोड अपन देख रहे हैं, ये रोड आज के टाइम पे गांव में से रोड नहीं है जो अपन हाईवे पे देख रहे हैं।
हाँ, मतलब गाँव में भी रोडें अच्छी हो गई हैं। अच्छा, विकास की बातें जब आती हैं तो क्यों ये ये जो कूनो सेंचुरी है, ये उन्हीं के ये रास्ते हैं कूनो सेंचुरी तक पहुंचने थे कि पर्यटक भी इन्हीं रास्तों से यहाँ आते हैं, तो क्यों सरकार इस ओर ध्यान नहीं देती कि जो इतनी बड़ी जो कूनो सेंचुरी है जहाँ प्रधानमंत्री जी भी आए हैं, तो इन सड़कों की हालत मतलब सुधारना उन्हें इतना कठिन चुनौतीपूर्ण क्यों लग रहा है, जबकि सरकार के लिए ये नाम मात्र भर का काम भी नहीं है, ऐसा क्यों है?
असल में क्या है, मैंने आपको बोला कि देखो मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री जो है उनके सपने, उनके विजन, उनके विकास को लेके जो निश्चय है वो अच्छा है और वो अच्छा काम कर रहे हैं। पर ग्राउंड पे क्या है कि उन्होंने आश्वासन दे दिया, उन्होंने बता दिया कि आप डेवलपमेंट कर लो, यहाँ कूनो आ जाए, लोगों का भला हो जाए, विकास हो जाए, पर जो ग्राउंड पे बेसिक जो रियलिटी है वो यहाँ क्यों नहीं हो पा रही है? क्योंकि जो ग्राउंड पे जो काम करने वाले अधिकारी कर्मचारी हैं या जो रोड निर्माण संबंधित लोग हैं वो इसको सीरियस नहीं लेते। अच्छा, कोई भी नेता या कोई भी मुख्य व्यक्ति जब आता है तो वो एक समय में पचास बात नहीं कर पाता है, स्थिति देखता है, डांट।